नमस्ते दोस्तों, RatnaKamal Gems की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है योगेंद्र सोनी। मैंने इंटरनेशनल जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट से रत्नों में डिप्लोमा किया हुआ है। आज का टॉपिक थोड़ा सा अलग है। आपने पंडित या एस्ट्रोलॉजर्स को अक्सर कहते हुए सुना होगा कि शुक्र को अच्छा करने के लिए, मजबूत करने के लिए जर्किन पहने। तो हमें आज ये देखना है कि जर्किन जैसा रत्न सच में होता है या नहीं होता, अगर होता भी है तो कुछ काम भी करता है या नहीं। तो आज जिस रत्न के बारे में हम बात कर रहे हैं उसे इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में ही Zircon बोला जाता है, जिसकी स्पेलिंग जेड से शुरू होती है तो उसको Zircon बोला जाता है। इसकी कोई प्रजाति नहीं होती है, खुद में एक प्रजाति होती है और उसमें सारे कलर्स आते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा एक रत्न आता है जिसको जर्किन बोला जाता है। हूबहू दिखने में हीरे यानी diamond जैसा होता है, कलर क्लैरिटी सारी चीज़ें मैच होती हैं। तो कुछ एस्ट्रोलॉजर्स और जो ज्योतिष होते हैं वो उसको शुक्र को मजबूत करने के लिए पहनाते हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं, जो जर्किन आप पहनते हैं मार्केट में जो मिलता है, निन्यानवे परसेंट का आंकड़ा मैं बोलूँगा, क्योंकि किसी एस्ट्रोलॉजर्स को और जो ज्योतिष होते हैं उन काफ़ी कम लोगों को ये नॉलेज होती है कि जो जर्किन वो पहना रहे हैं वो सच में असली कोई रत्न है या सिर्फ कांच है। तो मैं आपको बता दूं कि जो आप लोग पहनते हैं जर्किन बोल के, वो टोटल कांच होता है। जिस पे मैं अभी हाथ रखा हुआ हूँ, जो आपके घरों में आईना लगा होता है, वो उसी चीज़ से बना होता है जिसको जर्किन बोला जाता है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ तो आप समझ जाएंगे। ये जो रत्न आपने अक्सर देखा होगा, काफ़ी सस्ता मिल जाता है अगर आप लोअर क्वालिटी वाला लेंगे। इसमें वैसे क्वालिटीज़ नहीं चलती, पर कुछ कंपनियां इसको बनाती हैं। तो इसमें डिफरेंस बस ये होता है कि कुछ हाथ की कटिंग वाले आते हैं वो सस्ते मिल जाते हैं, कुछ मशीन की परफेक्ट कटिंग वाले होते हैं वो ये वाले होते हैं। आपने स्वराज की कंपनी सुनी होगी, ये एक एग्जाम्पल है। तो वो मशीनी कटिंग वाले रहते हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाले रहते हैं, तो उनका लस्टर वगैरह काफ़ी अच्छा होता है, वो ज्वेलरी वगैरह में यूज़ होते हैं, पर एस्ट्रोलॉजिकल पर्पज़ से कोई भी काम के नहीं है। तो अगर ये काम के नहीं है तो ये जर्किन जो स्टोन है वो शुरू कहाँ से हुआ, ऐसा नाम आ कहाँ से गया, तो उस रत्न के बारे में हम बात करेंगे। एक्चुअल जो रत्न होता है जहाँ से ये सब चीज़ें शुरू हुई हैं और जो एक्चुअल में एक पत्थर रहता है, ये जो आप अपने सामने देख रहे हैं इसको बोलते हैं Zircon, जिसकी स्पेलिंग शुरू होती है जेड से। जो नकली रत्न होता है उसको जर्किन बोला जाता है और जो असली पत्थर रहता है, जो कुदरती पत्थर रहता है, उसको Zircon बोला जाता है।
पर Zircon की जो कीमत होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, एक नॉर्मल इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता। तो उसकी बजाय नेचुरल उसके पास कौन-कौन से ऑप्शन है जो उसके पास सस्ते में भी अवेलेबल हो जाएं और एस्ट्रोलॉजिकल बेनिफिट भी दें। तो चलिए आगे देखते हैं। तो Zircon जो स्टोन आता है, सबसे पहले हम उसके बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं कि क्या होता है, असली नकली की पहचान कैसे करें और आपके पास उसके अल्टरनेटिव कौन-कौन से हैं, क्या कीमत होती है और कहाँ से खरीद सकते हैं। Zircon रत्न क्या है? Zircon जो स्टोन है वो खुद में एक प्रजाति है। इसके अंदर काफ़ी सारे कलर्स आते हैं। जैसा मैंने आपको बताया है, जो पुखराज, नीलम और रूबी होते हैं वो करंडम प्रजाति के होते हैं। पन्ना जो आता है वो बेरियल प्रजाति का रहता है। सुनहला कटेला जो आते हैं वो क्वार्ट्स प्रजाति के रहते हैं। इसी तरीके से जो प्रजाति है वो Zircon है और इसके अंदर कोई नाम नहीं होते, बस काफ़ी सारे कलर्स आते हैं। आपको वाइट Zircon देखने को मिलेगा, ब्लू Zircon देखने को मिलेगा, तो काफ़ी सारे आते हैं। इसका जो ओरिजिन है वो कंबोडिया, श्रीलंका, वियतनाम और काफ़ी सारी कंट्रीज़ में पाया जाता है। असली नकली की पहचान कैसे करें? तो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। Zircon जो स्टोन है उसकी असली नकली की पहचान करना आपके लिए थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि इसके लिए थोड़ा सा एक्सपीरियंस चाहिए। आपके पास आई लूप होना चाहिए, जिसको आई ग्लास भी बोला जाता है, और थोड़ा सा इसको यूज़ करने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर के जो इंक्लूजन्स होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं। आपको और भी चीज़ें ऑब्जर्व करनी होती हैं, वो बिल्कुल मैं बताऊंगा आगे। पर आप जर्किन और Zircon में अंतर ज़रूर पता कर सकते हैं। जब आप एक Zircon देखते हैं तो वो आपको इस टाइप के ओवल शेप में, कुशन कट वगैरह में आपको देखने को मिलेगा। आपको हो सकता है ये पुखराज जैसा दिखे, पर ये पुखराज नहीं है, पर पुखराज से काफ़ी मिलता जुलता होता है। जो सफ़ेद पुखराज आता है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। वहीं जब आप जर्किन देखते हैं तो ये diamond जैसी कटिंग का होता है और मार्केट में काफ़ी सारे अवेलेबल हो जाते हैं। Zircon आपको काफ़ी कम शॉप्स पे देखने को मिलेगा। जो Natural Zircon होता है वो आपको काफ़ी कम शॉप्स पे देखने को मिलेगा। जैसे मैं भी आपको दिखाऊं, हमारे पास भी कम ही स्टॉक रहता है क्योंकि इसकी डिमांड कम रहती है। काफ़ी लोगों को इसके बारे में नॉलेज नहीं है। स्टोन काफ़ी अच्छा है पर नॉलेज नहीं है, तो हमारे पास भी काफ़ी कम ही रहते हैं और एक्सपेंसिव भी आता है, तो ज़्यादा क्वांटिटी किसी के पास अवेलेबल नहीं होती। तो जैसा मैं ये दिखा रहा था आपको एकदम परफेक्ट कटिंग का दिखेगा। आपको जो Zircon आता है वो आपको ऐसी परफेक्ट कटिंग का नहीं दिखेगा, वो oval shape, cushion cushion cut, round shape, इस टाइप के शेप्स आपको देखने को मिलेंगे। अब मान लीजिए आपको आई ग्लास या आई लूप यूज़ करना आता है तो आप असली नकली का पता कैसे कर सकते हैं? तो जब आप Zircon देखते हैं तो ये जो Zircon है, मैं आपको एक माइक्रोस्कोपिक वीडियो दिखाता हूँ कि जब आप आई लूप लगाएंगे, आई ग्लास लगाएंगे तो आपको उसमें अंदर क्या-क्या देखना है। जब आप इसकी एजेस देखेंगे तो इसमें आपको धुंधलापन सा दिखेगा, आप उस पर फोकस नहीं कर पाएंगे। हो आपको लगेगा कि आई ग्लास में फोकस नहीं हो रहा है, पर ये स्टोन ही ऐसा होता है कि उसमें अंदर धुंधलापन दिखता है। जब आप नेचुरल Zircon देखेंगे तो उसमें आपको धुंधलापन दिखेगा। ये चीज़ आपको moissanite के अंदर भी देखने को मिलेगी। moissanite आपने सुना होगा, ये काफ़ी चल रहा है, पर यह भी एक सिंथेटिक स्टोन होता है, एक मैन मेड स्टोन होता है। तो ये धुंधलापन आपको एजेस में moissanite की में भी देखने को मिलेगा। तो आप कस्टमर्स के लिए सबसे इजी ऑप्शन ये है, मान लीजिए आपने मुझसे लिया या किसी भी शॉपकीपर से लिया, मेरी तरफ से आपको सर्टिफिकेट जीएसटी बिल मिलेगा, उनकी तरफ से भी मिलेगा, पर इसको असली नकली एक बार रीचेक करने के लिए आप अपने किसी भी आसपास की लैब से उसको रीचेक कराएं। अगर रिजल्ट सेम आते हैं तो फिर आप बेफिक्र हो जाएं। Zircon रत्न के अल्टरनेटिव, वैसे मैं रत्नों के सब्सटीट्यूट बताता हूँ, पर एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो Zircon है वो खुद हीरे का सब्सटीट्यूट है, तो हम इसके अल्टरनेटिव देखेंगे ना, ना कि सब्सटीट्यूट देखेंगे। तो सबसे पहले जो सिंथेटिक स्टोन है, जो मैन मेड स्टोन है, उसमें हमारे पास दो स्टोन अवेलेबल हैं। एक है जर्किन, ये कोई काम का नहीं है, ये आपको 100 से 500 रुपये में मिल जाएगा। दूसरा है हमारे पास moissanite, ये आपको अच्छे से अच्छा 1000 से 1500 रुपये पर कैरेट में आपको मिल जाएगा। जैसे ये 5 कैरेट का है तो ऐसा स्टोन आपको 5 से 7,500 रुपये में मिल जाएगा। अब हम देखते हैं जो नेचुरल ऑप्शन है हमारे पास, जो कुदरती ऑप्शन है, जो ज़मीन से निकले पत्थर हैं, वो कौन-कौन से हैं और उनकी कीमत क्या होती है। पहला जो ऑप्शन है ये सबसे कम रेट में आपको मिल जाएगा, ये है स्फेटिक, जिसको रॉक क्रिस्टल क्वार्ट्स भी बोला जाता है। इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाई है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दूंगा। तो इसकी जो कीमत है ये आपको 100 से 200 रुपये पर कैरेट में मिल जाएगा। अगला जो ऑप्शन है ये है वाइट टोपाज, यानी कलरलेस टोपाज। ये भी एक नेचुरल स्टोन है, टोपाज प्रजाति का है। मैं आगे टोपाज के ऊपर भी अलग से वीडियो बनाऊंगा। इसकी जो कीमत है, आप अच्छी रेंज का लेंगे तो 300 से 500 रुपये पर कैरेट या रत्ती में मिल जाएगा। अगला जो ऑप्शन है ये मेरा फेवरेट स्टोन है, इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। ये भी हीरे का काफ़ी अच्छा उपरत्न होता है। बहुत बार मैं ये कस्टमर्स को सजेस्ट करता हूँ कि हीरा ना पहनते हुए ओपल पहने, क्योंकि इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो ये जो ओपल है इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है कि आप इसको कैसे परचेज़ करें, असली नकली की पहचान क्या करें। इसमें काफ़ी सारी नकली चीज़ें चलती हैं और कीमत भी मैंने उसमें बताई हुई है। तो फिर भी मैं इस वीडियो में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसकी जो कीमत है 100-200 रुपये पर कैरेट में शुरू हो जाता है असली। और जो फायरिंग वाला, जो फायरिंग काफ़ी ज़रूरी चीज़ रहती है इसमें, जितनी फायरिंग हो उतना अच्छा। तो फायरिंग वाला जब आप ओपल देखेंगे तो 700-800 रुपये पर कैरेट से शुरू हो जाएगा। और मान लीजिए फायरिंग बढ़ती जाती है जितनी, जैसे इसमें डबल फायरिंग भी आती है, सिंगल फायरिंग भी आती है, तो जितनी ज़्यादा फायरिंग बढ़ती जाएगी उस हिसाब से रेट्स बढ़ते जाएंगे। ये 4-5 हज़ार रुपये पर कैरेट या रत्ती तक में आता है।
अगला जो स्टोन है ये है वाइट सफ़ायर यानी सफ़ेद पुखराज। ये वैसे तो इसका अच्छा अल्टरनेटिव नहीं है, क्योंकि अगर आप वाइट सफ़ायर पे जाएंगे यानी सफ़ेद पुखराज पे जाएंगे तो वो Zircon से एक्सपेंसिव आएगा। अगर आप एक अच्छा सफ़ेद पुखराज लेते हैं तो उसकी कम से कम कीमत जो है वो शुरू होगी तीन से चार हज़ार रुपये पर कैरेट या रत्ती में। Zircon रत्न की कीमत मैंने आपको बताया, Zircon में इंक्लूजन्स वगैरह कम ही देखने को मिलते हैं। और अगर हम वाइट Zircon की बात करें यानी कलरलेस जिसको शुक्र के लिए पहना जाता है, उसकी जो कीमत डिसाइड होती है इसमें वज़न से डिसाइड होती है। मान लीजिए आपको तीन से चार कैरेट का एक भाव में मिलेगा, दूसरा अगर वो पाँच कैरेट का होगा तो उसका भाव बढ़ जाएगा, सात कैरेट का होगा और भाव बढ़ जाएगा। तो इसकी जो कीमत रहेगी वो वज़न के अनुसार घटेगी या बढ़ेगी। तो ये आपको दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये पर कैरेट या रत्ती में मिल जाएगा। Zircon रत्न क्यों पहना जाता है? Zircon जो है वो शुक्र का रत्न है, इसे हीरे के उपरत्न के तौर पर पहना जाता है। इसके जो मेन काम रहते हैं वो लग्जरी, रिलेशनशिप और इनकम के लिए पहना जाता है और ये काफ़ी पेन रिलीफ वगैरह में काम आता है। सर्टिफिकेट की पहचान कैसे करें? अब ये जो पार्ट है वीडियो का ज़रूरी पार्ट है। जब आप स्टोन परचेज करेंगे तो उसके साथ आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, बिल मिलेगा। तो सर्टिफिकेट की जांच आपको कैसे करनी है, चलिए देखते हैं। तो ये जो आपके सामने सर्टिफिकेट है इसमें रिपोर्ट का नंबर दिया हुआ है। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बोलता हूँ कि कोई भी आप रिपोर्ट देखें तो उस रिपोर्ट की वेबसाइट पर जाके या जो रिपोर्ट का नंबर है उस पर कॉल करके सर्टिफिकेट का नंबर चेक करें, उसको वेरीफाई करें। कॉल करके आप कस्टमर केयर पर पूछ सकते हैं या फिर वेबसाइट पर जाके नंबर डाल के वेरीफाई कर सकते हैं। दूसरा जो ऑप्शन है, आपने जिस भी शेप का लिया है तो फ़ोटो से आपको थोड़ा अंदाज़ा हो जाएगा, स्टोन थोड़ा बहुत दिखने में मिलता जुलता होगा तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगली जो चीज़ है वो है मेजरमेंट। मेजरमेंट काफ़ी मायने रखता है, आप अपने घर की स्केल से थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगली जो चीज़ है वो है उसका वज़न कि कितने कैरेट या रत्ती का आपको मिला है। आप अपने आसपास ज्वेलर या सुनार पर जाके उसको रीचेक करवा सकते हैं। फिर इसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और स्पेसिफिक ग्रेविटी दी हुई है और कमेंट्स देखना काफ़ी ज़रूरी रहता है कि इस पर कोई तरह का ट्रीटमेंट तो नहीं किया गया। वैसे Zircon पे कम ही ट्रीटमेंट देखने को मिलते हैं। बाकी मेन जो रिजल्ट है उसमें लिखा हुआ है Natural Zircon. असली Zircon कहाँ से ख़रीदें? आप एक नेचुरल सर्टिफाइड Zircon हमारी वेबसाइट यानी रत्नकमल डॉट कॉम से डायरेक्ट जाके परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई इशू आता है तो आप मुझे मेरे नंबर पर WhatsApp या कॉल करके पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं, आपके थोड़े से भी काम की होती हैं, तो आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चलिए फिर अगली वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।